आखिर कौन होगा 2024 का दूल्हा? लालू प्रसाद यादव ने राहुल गांधी को सलाह दी है, यानी एडवाइस दी है कि अब आप शादी कर लें, हम सब आपके बाराती बनेंगे, क्योंकि आपकी मम्मी तो कहती है आप किसी की बात नहीं मानते। आप सब जानते हैं कि बिहार में विपक्षी दलों की जो है वो एक मीटिंग हुई। उस मीटिंग में 15 विपक्षी दलों, पॉलिटिकल पार्टीज ने जो है वो हिस्सा लिया और हिस्सा लेने के साथ साथ बीजेपी को उन्होंने जम के कोसा, लेकिन वहां पर एक मुद्दा बहुत गरमाया। वो मुद्दा बीजेपी बीजेपी पार्टी से भी बढ़कर था, लेकिन वो मुद्दा क्या था? वो मुद्दा था राहुल गांधी की शादी। राहुल गांधी को अब शादी करने की सलाहें दी जा रही हैं। आप जानते हैं कि भारत जोड़ो यात्रा के दौरान कन्याकुमारी से राहुल गांधी निकले थे। उन्होंने एक यूट्यूबर को इंटरव्यू दिया, उसमें भी उन्होंने यही बताया कि मुझे अपनी दादी माँ और अपनी माँ जैसी क्वालिटीज वाली बहू चाहिए। अभी तक तो मिली नहीं है, लेकिन शादी से इनकार नहीं है, शादी जरूर करेंगे। आपको बता दें कि अगर बात करते हैं भारत की तो सबसे पॉपुलर तीन लोग हैं यहाँ पर जिनकी शादी नहीं हुई। एक है राहुल गांधी, दूसरे हैं सलमान खान और तीसरे हैं करण जौहर। हर कोई भारतीय के मुंह पर इनका नाम जरूर है कि सलमान खान की शादी कब होगी, लेकिन सलमान खान जो है अभी एक फैन को कह चुके हैं कि शादी करने की उम्र ढल गई है, अब कोई भी मेरे सपने देखना बंद कर दे। और करण जौहर है कभी वो अपनी शादी की बात करते ही नहीं है। और बचे राहुल गांधी। अब राहुल गांधी की शादी करने के लिए जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो सब एकजुट हो चुकी हैं। जहां पर आपको बता दें कि बिहार में ऑपोजिशन पार्टीज की मीटिंग हो रही थी, उसी में लालू प्रसाद यादव ने राहुल गांधी को ये कहा कि आपने भारत जोड़ो यात्रा कर कर एक बहुत अच्छा कदम उठाया है, यही कदम आप शादी कर कर भी उठा लें, क्योंकि ऐसा ना हो कि देश के नौजवान आपकी तरह बनना चाहते हैं और देश के नौजवान जो है वो शादी ही ना करे। और उन्होंने ये भी कहा कि हमें बहुत शौक है, यानी हमें बहुत क्रेज है, हमारा दिल चाहता है कि हम बाराती बने और हम बाराती बनेंगे, राहुल गांधी की बारात में जाएंगे, क्योंकि आपकी मम्मी ने हमें मनाने के लिए भेजा है और आपकी मम्मी ने ये कहा है कि ये हमारी बात नहीं मानते, शादी एक ना एक दिन तो करनी ही है और समय निकल गया है। लालू प्रसाद यादव ने ऐसा कहा कि जो कुछ पल बचे हैं तो राहुल गांधी जी आप इसमें शादी कर ले। राहुल गांधी की तारीफ भी की, लेकिन राहुल गांधी की जो वेडिंग है, बारात है, उसे लेकर बिहार में काफी चर्चा चली और ये चर्चा ऐसी जगह पर चली जहां पर इसकी चर्चा नहीं होनी चाहिए थी, यानी यहां पर महंगाई का मुद्दा भी गरमाया, लेकिन उसके साथ साथ राहुल गांधी की शादी का मुद्दा भी गरमाया। महबूबा मुफ्ती और उमर अब्दुल्ला जो है, उमर अब्दुल्ला जो है वो वहां पर पहुंचे थे कि यहाँ पर मीटिंग अटेंड करेंगे, लेकिन तब हंसी आ गई जब राहुल गांधी की शादी की चर्चाएं जो है वो वहां पर हुई। बता दें अरविंद केजरीवाल ने जो है कांग्रेस को जमकर कोसा, लेकिन फिर उमर अब्दुल्ला ने जो है वो अरविंद केजरीवाल की ऐसी क्लास लगाई कि अरविंद केजरीवाल को जो है वो चुप करना पड़ा। और तब उमर अब्दुल्ला ने ये सवाल पूछा कि वो आप ही थे जिन्होंने 370 और 35 से टूटने पर प्रधानमंत्री मोदी का शुक्रिया अदा कर कर लड्डू खाए थे, आज आपको वो लड्डू हजम नहीं हो रहे, लेकिन हम आपको नहीं भूल सकते, आज आप शायद एकजुट हो चुके हो। और आपको ये भी बता दें कि देश की जनता को मुखातिब करते हुए, देश की जनता के सवालों के जवाब देते हुए लालू प्रसाद यादव ने ये कहा कि जनता अक्सर कहती है कि हम किसको वोट दें।
जनता का सवाल है कि हम किसको वोट दें, आप तो सब बटे हुए हो। कांग्रेस है, एनसी है, पीडीपी है, जेडीयू है, आपको बता दें कि ममता बनर्जी की पार्टी है, हम सब किसको वोट दें? अखिलेश यादव हैं, आपके वोट तो बढ़ चुके हैं, पर लालू प्रसाद यादव ने अब उन लोगों से कहा कि हम एकजुट हो चुके हैं। इस बैठक में बैठे हुए आप ये देखिए कि हमें बीजेपी मुक्त देश बनाना है और बीजेपी मुक्त होने के लिए हम एकजुट हैं और आपको हमें वोट करना है। इसी पर आपको ये भी बता दें कि लगातार उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी जी को कटघरे में खड़ा किया। उन्होंने ये कहा कि प्रधानमंत्री मोदी जी के होते हुए महंगाई जो है वो बढ़ गई है और महंगाई जो है वो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही है। और इसी के साथ उन्होंने ये कहा कि अमेरिका में पीएम मोदी जो है वो चंदन बांट रहे हैं और कर्नाटक में हनुमान जी नाराज हो गए हैं, इसलिए राहुल गांधी वहां पर जीत गए हैं। और लालू प्रसाद यादव ने महंगाई पर भाजपा को जब घेरा, उन्होंने कहा कि देश की जनता कहती है वोट आपका है, लेकिन आप लोग मिलते नहीं हैं, आपके वोट बढ़ जाते हैं और हम क्या कहे करें, हम तो वोट आप ही को देते हैं, हम बीजेपी को वोट नहीं देते, लेकिन हमारे वोट जो है वो बढ़ जाते हैं। और इसी के साथ उन्होंने राहुल गांधी की तारीफ भी की। लालू प्रसाद यादव ने कहा कि भारत जोड़ो यात्रा निकालकर आपने एक अच्छा कदम उठाया है, लेकिन अब आपको इस मुद्दे के साथ साथ शादी कर लेनी चाहिए, क्योंकि देश के नौजवान जो है वो आपको देखते हैं, आपको पसंद कर रहे हैं, आपके सारे मैसेजेस सही हैं। आपका शादी ना करना एक गलत मैसेज है। अगर आप शादी नहीं करेंगे तो देश के नौजवान भी शादी नहीं करेंगे, तो इसका मतलब हमारा युवा कुंवारा रह जाएगा। इसलिए राहुल गांधी जी आप शादी करें ताकि हमारे देश का नौजवान भी शादीशुदा हो और आगे जो है आप सिलसिला बढ़ता रहेगा, आगे जो है जनरेशन बढ़ती रहेगी। अगर आप क्या सब देखकर शादी नहीं करेंगे तो गलत मैसेज जाएगा, इसलिए आप शादी करें, हम बाराती बनेंगे और आपकी मदर का सपना भी पूरा हो जाएगा। अब आपको क्या लगता है 2024 में राहुल गांधी की शादी होगी या नहीं, इसके बारे में आप Jammu Bulletin न्यूज के कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा और साथ ही साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक, कमेंट और शेयर भी जरूर करिएगा।